जय हिंद, जय शिक्षक। Welcome back to my channel. साथियों, dbt ऐप लॉन्च होने के बाद हो सकता है कुछ समस्याएँ अपने सामने आएँ, कुछ प्रश्न हैं जिनके हम हल ढूंढना चाहेंगे, तो वही समस्याएँ और प्रश्न जो कि संभावित हो सकते हैं, मैं इस वीडियो में उन्हीं को लाई हूँ। तो अध्यापकों के लिए साथ ही साथ बीईओ के लिए भी जो भी कुछ संभावित प्रश्न हो सकते हैं वो इस वीडियो में मैं शेयर कर रही हूँ, तो आप पूरा वीडियो ध्यान से देखिएगा। आगे भी कुछ समस्याएँ आ सकती हैं तो उसके भी हल मिलते रहेंगे, तो बने रहिएगा मेरे चैनल पर। चलिए शुरू करते हैं अपना वीडियो। ये कुछ क्वेश्चंस हैं जो अध्यापक हेतु हैं और प्रेरणा dbt ऐप से संबंधित हैं, एफ ए क्यू जिन्हें हम कहते हैं, फ्रीक्वेंटली आस्क्ड क्वेश्चंस। इसमें सबसे पहला है, अध्यापक को प्रेरणा dbt ऐप को कैसे इंस्टॉल करना है। तो ये तो सीधा सा आंसर है इसका कि गूगल प्ले स्टोर से प्रेरणा dbt ऐप को इंस्टॉल करना है। दूसरा प्रश्न है, क्या विद्यालय के सभी अध्यापकों को प्रेरणा dbt ऐप इंस्टॉल करना है? तो इसका उत्तर है कि यह विद्यालय के प्रधान अध्यापक पर निर्भर करता है कि वह सभी अध्यापकों से dbt कार्य करवाते हैं अथवा किसी एक से। उचित होगा कि सभी अध्यापकों से प्रेरणा dbt ऐप इंस्टॉल करवाएँ तथा आपस में कार्य को बांटकर समय से पूर्ण करें। तीसरा प्रश्न है, अध्यापक द्वारा प्रेरणा dbt ऐप को लॉगिन करने के बाद क्या करना है? तो इसका उत्तर है, अध्यापक द्वारा प्रेरणा dbt ऐप को लॉगिन करने के बाद प्रेरणा पोर्टल पर रजिस्टर सभी छात्र छात्रा प्रदर्शित होंगे। छात्र छात्रा के नाम के सम्मुख उनके अभिभावक का नाम, आधार, जन्मतिथि और लिंग प्रदर्शित होगा, जिसका विवरण भरते हुए वेरीफाई करने का कार्य करना है। प्रश्न नंबर चार है, यदि आपका मोबाइल नंबर इनवैलिड या अनरजिस्टर्ड बता रहा है तो इस दशा में क्या करें? तो इसके लिए आप अपने खंड शिक्षा अधिकारी से संपर्क करें, U P M D M dot in पर लॉगिन करा के अपना मोबाइल नंबर दर्ज करवा लें या फिर टोल फ्री नंबर पर संपर्क करें, ये नंबर दिया है। नेक्स्ट प्रश्न है, यदि आप प्रेरणा dbt ऐप लॉगिन कर रहे हैं और आपको कोई और विद्यालय प्रदर्शित हो रहा है तो इस दशा में क्या करें? तो उपरोक्त स्थिति में ये निम्न कार्य करने हैं। पहला है, यदि आपका पूर्व विद्यालय प्रदर्शित हो रहा है तो वहाँ के अन्य कार्यरत अध्यापक से अपना नाम पुराने स्कूल से हटवा लें। दूसरा, आपके वर्तमान विद्यालय में जिस अध्यापक का नाम प्रदर्शित हो रहा है उससे संपर्क कर अपना नाम वर्तमान विद्यालय में जुड़वा लें। तीसरा, फिर भी यदि आपका नाम आपके विद्यालय में प्रदर्शित नहीं हो रहा है तो आप अपने खंड शिक्षा अधिकारी से संपर्क करके अपने मूल विद्यालय में नियुक्ति सुनिश्चित करवाएँ। नेक्स्ट प्रश्न है, यदि आपको प्रेरणा dbt ऐप पर लॉगिन करने के बाद छात्र छात्राओं की संख्या कम प्रदर्शित हो रही है तो इस दशा में क्या करें? उत्तर है इसका, आप प्रेरणा पोर्टल या फिर प्रेरणा शिक्षक ऐप पर जाकर टीचर लॉगिन से छात्र छात्रा को पंजीकृत कर लें, जो कि पंजीकरण के अगले दिन ऐप पर प्रदर्शित होने लगेगा। प्रश्न नंबर सात है, यदि आपको प्रेरणा dbt ऐप पर लॉगिन करने के बाद छात्र छात्राओं की संख्या अधिक प्रदर्शित हो रही है तो इस दशा में क्या करें?
तो इसका उत्तर है, आप प्रेरणा पोर्टल पर जाकर छात्र छात्रा को ड्रॉप आउट मार्क करें। ड्रॉप आउट मार्क करने की कार्रवाई के अगले दिन ही ऐसे छात्र छात्राएँ ऐप पर प्रदर्शित नहीं होंगे। प्रश्न नंबर आठ है, ऐप में लॉगिन करने के समय ओटीपी यानी कि वन टाइम पासवर्ड ना आने की दशा में क्या करें? तो इस दशा में अपने मोबाइल को नेटवर्क एरिया में रखें और मोबाइल में एसएमएस के लिए स्पेस खाली रखें और मोबाइल में इनकमिंग सेवा चालू रखें, अन्यथा ओटीपी नहीं आ पाएगा। प्रश्न नंबर नौ है, यदि छात्र छात्रा के अभिभावक का आधार बैंक खाते से लिंक नहीं है तो इस दशा में क्या करें? इसका उत्तर है, अध्यापक द्वारा छात्र छात्रा के अभिभावक को सूचना दी जाएगी कि बैंक जाकर अपना आधार लिंक करवा लीजिए। अभिभावक आधार बैंक खाते से लिंक कराने के बाद अध्यापक को अवगत कराए, जिससे कि अध्यापक अभिभावक के खाते की डिटेल्स को वेरीफाई कर सके। प्रश्न नंबर दस है, यदि छात्र छात्रा के अभिभावक का आधार कार्ड नहीं बना है, बैंक खाता नहीं खुला है अथवा सक्रिय अवस्था में नहीं है तो इस दशा में क्या करें? तो अध्यापक द्वारा छात्र छात्रा के अभिभावक को सूचना दी जाएगी कि अपना आधार कार्ड बनवा लें एवं बैंक जाकर खाता खुलवा लें अथवा खाते को सक्रिय करवा लें और आधार को खाते से लिंक करवा लें। प्रश्न नंबर ग्यारह है, यदि अभिभावक के आधार कार्ड और एसआर रजिस्टर में दर्ज नाम में भिन्नता है तो क्या करें? यदि एसआर पंजिका में अंकित अभिभावक का नाम सही है तो अध्यापक द्वारा अभिभावक को सूचित किया जाएगा कि वह आधार कार्ड में अपना नाम सही कराएँ। यदि आधार कार्ड में अंकित नाम सही है तो एसआर पंजिका का नाम पर्याप्त साक्ष्य लेते हुए परिवर्तित किया जाएगा व इसका विवरण एक पृथक से बनाई गई पंजिका में अंकित किया जाएगा। तो ये कुछ प्रश्न थे जो अध्यापक के मन में आ रहे होंगे कि इस दशा में हमें क्या करना चाहिए। ये उन प्रश्नों के हल भी दिए गए हैं। और भी प्रश्न हो सकते हैं आपके, तो समय समय पर उन प्रश्नों का हल मिलता रहेगा।
अब इसके बाद बीईओ के लिए भी कुछ फ्रीक्वेंटली आस्क्ड क्वेश्चंस हैं तो हम उन्हें भी देख लेते हैं।
dbt से संबंधित कुछ फ्रीक्वेंटली आस्क्ड क्वेश्चन भी हैं जो कि बीईओ के लिए हैं, मैं आपको बताती हूँ। पहला प्रश्न है, बीईओ को dbt के छात्र छात्राओं की डिटेल्स देखने के लिए ऐप पर लॉगिन करना है अथवा प्रेरणा पोर्टल पर। तो बीईओ को dbt के छात्र छात्राओं की डिटेल्स देखने के लिए प्रेरणा पोर्टल पर लॉगिन करना है, ऐप पर नहीं। बीईओ को प्रेरणा पोर्टल पर किन आईडी से लॉगिन करना है? तो बीईओ को अपने ब्लॉक के प्रेरणा पोर्टल की आईडी से लॉगिन करना है। यदि बीईओ के पास ब्लॉक का लॉगिन आईडी और पासवर्ड नहीं है तो इस दशा में क्या करेंगे? यदि बीईओ के पास लॉगिन आईडी और पासवर्ड नहीं है तो अपने बीएसए ऑफिस में संपर्क करके ब्लॉक को लॉगिन आईडी और पासवर्ड प्राप्त करें। यदि बीईओ के नंबर पर ओटीपी नहीं आ रहा है अथवा बीईओ का नंबर प्रेरणा पोर्टल पर रजिस्टर्ड नहीं है तो इस दशा में क्या करें? तो इस दशा में बीईओ अपने बीएसए ऑफिस अथवा डिस्ट्रिक्ट कोऑर्डिनेटर से संपर्क करके अपना नंबर पोर्टल पर रजिस्टर करवा लें।
फिर है, यदि बीईओ को एक से अधिक ब्लॉक का कार्यभार दिया गया है तो इस दशा में क्या करें? तो बीईओ अपने डीसी से संपर्क करके अतिरिक्त ब्लॉक को पोर्टल पर असाइन करवा लें। यदि कोई अध्यापक अपने लॉगिन से छात्र छात्रा का रजिस्ट्रेशन अथवा ड्रॉप आउट नहीं कर पा रहे हैं तो इस दशा में क्या करें? तो यदि कोई अध्यापक अपने लॉगिन से छात्र छात्रा का रजिस्ट्रेशन या ड्रॉप आउट नहीं कर पा रहे हैं तो बीईओ अपनी लॉगिन से कर सकते हैं। अध्यापक द्वारा वेरीफाई किए गए छात्र छात्रा की डिटेल्स का बीईओ को क्या करना है? अध्यापक द्वारा वेरीफाई किए गए छात्र छात्रा की डिटेल्स को बीईओ को जांच करके अप्रूव करना है। यदि किसी छात्र छात्रा की डिटेल्स में कोई त्रुटि पाई जाती है तो बीईओ उस छात्र छात्रा को रिवर्ट करता है, जो कि पुनः विद्यालय स्तर पर प्रदर्शित होने लगेगा। बीईओ को डैशबोर्ड में यदि एक ही अभिभावक के एक से ज़्यादा बच्चे दिखते हैं तो क्या करना है? तो उन छात्र छात्राओं को वेरीफाई करना है कि वो एक ही परिवार के हैं अथवा नहीं। नेक्स्ट है कि बीईओ को डैशबोर्ड में सस्पेंडेड सस्पेक्टेड का ऑप्शन देखेगा, उस ऑप्शन में बीईओ को क्या करना है? तो सस्पेक्टेड ऑप्शन में बीईओ को छात्र छात्रा दिखेगा जिनका रजिस्ट्रेशन ब्लॉक अथवा जनपद अथवा प्रदेश के एक से अधिक स्कूल में नामांकित हैं अथवा एक ही अभिभावक के एक से ज़्यादा बच्चे हैं और वे अलग अलग स्कूल में नामांकित हैं। बीईओ को ये वेरीफाई करना है कि असल में छात्र छात्रा किस स्कूल, ब्लॉक एवं जनपद में है। नेक्स्ट प्रश्न है कि बीईओ को प्रेरणा पोर्टल पर लॉगिन करने के बाद किस ऑप्शन पर क्लिक करने के बाद अध्यापक द्वारा वेरीफाई किए गए dbt के छात्र छात्राओं की डिटेल्स दिखेगी? तो प्रेरणा पोर्टल पर लॉगिन करने के बाद डायरेक्ट बेनिफिशरी ट्रांसफ़र पर क्लिक करने के बाद अध्यापक द्वारा वेरीफाई किए गए dbt के छात्र छात्राओं की डिटेल्स उनको दिखेगी। और यदि किसी भी प्रकार की तकनीकी समस्या है तो इसके लिए लिखित रूप से जानकारी दें, नाम, पद, ब्लॉक, जनपद, रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर और इसके बाद ईमेल आईडी और टोल फ्री नंबर भी दिया गया है, उस पर कांटेक्ट किया जा सकता है।